अगर कोई काम कर चुके हैं और उसको हमें बोलना हो तो हमारे लिए सबसे अच्छा ऑप्शन होता है प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस। उसके अंदर पता चलता है कि जो काम ख़त्म हो चुका है लेकिन उसका अभी भी असर आपके साथ है, अभी भी उसका असर बचा हुआ है। तो कैसे बचा हुआ है और किस तरीके से हम प्रेजेंट में बीते हुए समय की बात करते हैं, मैं जान बताता हूं आज आपको। इसके अंदर हैज और हैव होती हैं। क्या होती है? हैज और have timing word होती है। इन्हीं के आधार पर पूरा tense क्लियर हो जाता है, ठीक है ना। तो चलते हैं और जानते हैं किस तरीके से पिछली बातें हम प्रेजेंट में करेंगे। तो हमारा यहाँ tense है present perfect tense. Present perfect मैंने बताया था आपको कि प्रेजेंट का मतलब होता है कि जो वर्तमान अभी जो फिलहाल चल रहा है, और परफेक्ट का मतलब होता है कि जो भी काम खत्म हो चुका है और परफेक्ट हो गया काम, that is perfect, right. अब हम बात करें कि present perfect का यूज कैसे करेंगे और किस तरीके से किया जाता है और कहाँ कहाँ यूज किया जाता है और उसकी पहचान क्या होती है। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि कोई भी काम अगर ख़त्म हो गया और चाहे वो पास्ट में ख़त्म हुआ, यानी कि अब से पहले इस क्षण से, एट this moment, इस क्षण से पहले जो ख़त्म हुआ, लेकिन उसकी बात अभी भी हम एट this time कर रहे हैं, that is present perfect. Clear हो गया? मैं आपको कुछ इसके एडवर्ब भी बताऊंगा जिससे कि आप ये भी जान पाएंगे कि उन एडवर्बों के आधार पर कैसे पहचान सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इस सेंट इस tense के अंतर क्या है कि अब तक देखो आपने पढ़ा कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की I N G लगा के फोर्थ फॉर्म, तो मैंने कहा था कि वर्ब की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म भी होती है, कहा था नहीं कहा था? तो आज हम थर्ड फॉर्म पढ़ेंगे कि वर्ब की थर्ड फॉर्म किस सेंटेंस में यूज होती है, ठीक है। तो ये present perfect के अंदर ही आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है, तो क्लियर। अब देखिए, सबसे पहले बता दूं कि कहां अब तक आपने पढ़ा होगा कि जिन हिंदी वाक्यों के अर्थ में चुका है, चुकी है, चुके हैं, या है, ई है, आ है, सब आते हैं, ये सभी present perfect होते हैं, राइट। यही पढ़ा है ना? अगर यही पढ़ा है तो आप कमेंट में लिखिए यस सर यही पढ़ा है। आज के बाद में आपको इनकी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, हिंदी नहीं पढ़ रहे हैं, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो इनको तो कर देता हूं मैं क्रॉस, क्लियर। अब बोले कि सर पहचानेंगे कैसे फिर आपने अगर ये क्रॉस कर दिया? आप ऐसे पहचानेंगे कि जब भी जब भी सेंटेंस में Has have आएगा, क्या आएगा? Has have, और वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, तो आप पहचान पाएंगे कि ये प्रेजेंट का परफेक्ट है। ये तो बात रही इंग्लिश की। अब क्या सर हिंदी में अगर हम बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे? हिंदी में बनाएंगे आप इस तरीके से कि जब भी सेंटेंस में बात हो रही हो कि work has finished what experience has with us, काम खत्म हो गया लेकिन अभी भी उसका असर हमारे साथ है, यानी कि मैं जैसे कहा कि हम लोगों ने प्लान बनाया कि चलिए यार शिमला चलते हैं, ठीक है। अब मैंने कहा यार शिमला तो मैं पहले ही घूम चुका हूँ, वहाँ नहीं चल रहे। इसका मतलब मैं कब घूमा था शिमला, आज से पहले घूमा हूँ ना, नहीं पहले घूम चुका हूँ, लेकिन अभी उसकी बात कब हो रही है, अभी बात हो रही है। इसका मतलब वो सेंटेंस present perfect का है, राइट। जबकि मैं कब घूमा था, हो सकता है साल दो साल पहले घूमा हूँ, पाँच साल पहले घूमा हूँ, पास्ट में घूमा हूँ, लेकिन बात कहाँ कर रहे हैं हम, आज। तो आज बात कर रहे हैं कि मैं शिमला तो मैं घूम चुका है ना, मैं शिमला तो जा चुका हूँ, मैंने शिमला देख लिया है, इसका मतलब हमने बहुत पहले देखा था, आज बात कर रहे हैं। जैसे हमने कहा कि भाई एक, एक काम करते हैं कि एक्स वाई जेड मूवी देखने चलते हैं, बोला यार वो मूवी तो मैंने देख ली पहले ही, इसका मतलब पहले ही देख चुका, पास्ट में देख चुका, उसकी बात आज कर रहे हैं हम। तो जब भी कोई ऐसी बात की जाए जिसका असर आज की डेट में आता हो, एट this time आता हो, ठीक है, प्रेजेंट में नाउ आता हो, तो present perfect होता है। जो भी काम हम ऑलरेडी कर चुके हों वहां पर present perfect आता है, ठीक है। तो मैं कुछ एडवर्ब के माध्यम से आपको बताता हूं कि कैसे कैसे हम पहचान सकते हैं। देखिए, जिस सेंटेंस में ऑलरेडी है, जस्ट है, यट है, ऑलरेडी मतलब पहले से ही, जस्ट मीन्स अभी और यट मीन्स अभी तक, स्टिल यानी कि अभी भी कोई काम, मतलब अभी तक कोई काम हो चुका है या फिर कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, मतलब नहीं हो चुका है, हो चुका है, नहीं हो चुका है, या हमने कर लिया है या नहीं किया है, वो सभी present perfect होते हैं। रिसेंटली, देखिए आपने सुना होगा रिसेंटली, जिसका मतलब हम लोग काम अभी रिसेंटली कर चुके हैं, वहां पर present perfect. अरे नहीं, वो तो है ही है, लेकिन रिसेंटली वर्ड भी आना चाहिए उसमें। एवर, एवर का मतलब होता है कभी। जैसे कि मैंने कहा कि क्या आपने कभी पिज्जा खाया है, तो इसका मतलब हम बात कर रहे हैं present perfect की। तो आपने बोला सर मैंने तो कभी नहीं खाया, तो नेवर आ जाएगा। मैंने कहा कि क्या आप कभी ऊटी ऊटी घूमने गए हो? बोले सर मैं तो कभी नहीं गया, तो एवर और नेवर आ गए। टिल, मैंने कहा कि शाम तक ये काम, मतलब शाम तक इस काम को कर लिया जाए, इसका मतलब टिल इवनिंग। मैंने टेंथ पास दो हज़ार आठ तक कर ली थी, तो ये हो गया हमारा पास्ट का। लेकिन हम ये कहें कि मैंने टेंथ पास कर ली है, मैंने अब तक टेंथ पास कर ली है, इसका मतलब present perfect की बात कर रहे हैं हम। Lately, of late, by this time, so far, because, for before और बाय now. अगर ये सेंटेंस में आपको कहीं दिखते हैं या फिर हिंदी में ऐसी सिचुएशन बनती है कि हम इनको लगा दें, तो आप समझ जाइएगा सीधा सीधा ये present perfect है। और अगर आपका लिखा हुआ आ रहा है tense में, चाहे बीच में यूज हो रहा है चाहे एंड में यूज हो रहा है, तो आप क्लियर कह सकते हो कि सर यह present perfect का tense है। पहचान लोगे, कोई प्रॉब्लम?
मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं कि जब आपका काम खत्म हो चुका उसका असर अभी भी बाकी है, हमारे साथ अभी भी है, that is perfect. ये ये आपका टाइम भी बता दी मैंने आपको, एग्जाम्पल्स भी बता दिए। अब हम चलते हैं किस तरीके से उसका स्ट्रक्चर होता है, किस तरह से सेंटेंस बना सकते हैं हम। तो आपको पहले ही बता चुका हूं कि सब्जेक्ट जो होते हैं, सब्जेक्ट दो टू कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, सिंगुलर और प्लूरल। जब भी हम सिंगुलर की बात करेंगे तो सिंगुलर के साथ में है जाएगा, और जब हम प्लूरल की बात करेंगे तो प्लूरल के साथ में हैव आएगा। क्लियर? लेकिन एक कंडीशन आई, अब बची आई, क्योंकि आई के साथ हमेशा क्या है, कुछ ना कुछ अलग आता है। तो इससे पहले tense में क्या पढ़ रहे थे, एम पढ़ रहे थे, अब आई प्लूरल के साथ इसको इंक्लूड कर दीजिए और आई के साथ भी have use करेंगे हम। क्या करेंगे? हैव। तो जब आई के साथ हैव होगा तो उसको बोलेंगे आइव। क्या बोलेंगे इसको? आइव। और ही के साथ हैज यूज होगा तो उसको बोलेंगे his. His यानी कि ये एपोस्ट्रोफी एस लगा दीजिएगा, देखो इस तरीके से, आइव his. ये हिज भी है ऐसे लिखते हैं और he has भी ऐसे लिखते हैं, ठीक है। वो वर्ब के आधार पर पहचाना जाता है। तो अब हम बात कर रहे हैं स्ट्रक्चर क्या है। देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट लगाइए, फिर हैज है यानी कि सिंगुलर प्लूरल के हिसाब से, वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। वर्ब की थर्ड फॉर्म मैंने बताई थी आपको सबसे पहले कैसे, जैसे कि राइट, रॉट और रिटर्न बताई थी आपको, सबसे पहले ये बताई थी मैंने, गो, वेंट, गॉन। तो यहां पर थर्ड फॉर्म आएगी और आप थर्ड फॉर्म कैसे बनाओगे, थर्ड फॉर्म कैसे बताओगे बनाओगे, इसका मैं आपको एक रूल्स लेके आऊंगा, एक क्लास लेके आऊंगा, उसमें पहचानोगे। अभी आप ज्यादातर तो थर्ड फॉर्म ईडी लगा के बन जाती है, कुछ जो होती हैं कुछ सेम रहती हैं और कुछ जो पंद्रह से बीस परसेंट रहती है उनको मैं करा दूंगा आपको। क्लियर हो गया? अच्छा, अब तो आप समझ चुके होंगे स्ट्रक्चर में कैसे चलता है कि जहाँ अफर्मेटिव है वहाँ पर इस तरह से स्ट्रक्चर आता है, जहाँ पर नेगेटिव आता है तो टाइम बढ़ के बाद में नॉट आ जाता है, और जहाँ पर इंट्रोगेटिव होता है तो इंट्रोगेटिव में क्या होता है कि ये हैज है पहले आ जाता है और बाकी का अफर्मेटिव वाला स्ट्रक्चर रहता है, और जब नेगेटिव वाला सीन आता है तो सब्जेक्ट के बाद नॉट आ जाता है, यानी कि ये वाला यहाँ रहता है, बस हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाती है। अब तक समझ चुके होंगे, नहीं समझे हैं तो मैं बता देता हूँ एक बार कि सब्जेक्ट के साथ has have लगाएं, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट, ये अफर्मेटिव हो गया, ठीक है। और जब has have के साथ में हम नॉट लगा देंगे तो नेगेटिव हो गया, ठीक है। तो इन दोनों के सेंटेंस है, अभी हम देख लेते हैं किस तरीके से। जैसे मैंने कहा कि मैं दिल्ली पहले से घूम चुका हूं, मैं दिल्ली पहले से घूम चुका हूं, मैंने शिमला की बात कर रहा था, मैंने दिल्ली ले लिया। जैसे कि अब मैं यानी आई, आई के साथ क्या लगेगा, हैव।
घूमने की क्या होती है? विजिटेड, विजिट कर चुका हूं ना दिल्ली, और ऑलरेडी पहले से ही। तो I have visited, देखो विजिट के साथ में ईडी लग गई, इसका मतलब थर्ड फॉर्म हो गया, और यहाँ हैव भी आया हुआ है तो इसका मतलब प्रेजेंट का है ये, तो present perfect, राइट। तो I have visited Delhi already, मैं दिल्ली पहले ही घूम चुका हूँ, राइट। अगर हम बात करें कि मैं पहले से दिल्ली मैंने नहीं घूमी है तो कैसे बोलेंगे? I have not visited Delhi already. समझ रहे हैं ना? यहाँ पे नॉट लगा देंगे तो आप नो नो की बात करेंगे और यस लगा देंगे, यानी नोट नहीं लगाएंगे तो ये कहेंगे कि हाँ मैं पहले से ही घूम चुका हूँ। अगर हम ये बात करें कि सर हैज का भी यूज होता है, तो हैज होता है सिंगुलर के साथ में, और सिंगुलर के वो भी थर्ड पर्सन के साथ में, तो ही के साथ हैज लगा दिया, he has. जैसे मैंने कहा कि मैंने अभी ये पार्ट याद किया है, मैंने अभी ये लेसन याद किया है, तो इसका मतलब अभी किया, जस्ट जस्ट किया है, जस्ट किया तो present perfect, और present perfect तो हैज या हैव आएगी और आपकी थर्ड फॉर्म आएगी, राइट। तो ही के साथ हैज आता है, और लर्न, लर्न की थर्ड फॉर्म होती है लर्नड, और ही के साथ अपने की होती है हिज, और लेसन माने पार्ट, और जस्ट मीन्स अभी, यानी कि I have learned his lesson, sorry he has learned his lesson just, उसने अभी अपना पार्ट याद किया है। क्लियर हुआ बच्चों? अब बात करते हैं नेगेटिव की। नेगेटिव हम ले लेते हैं, देखिए जैसे कि यहाँ हैज के बाद में है, हैव के बाद में नॉट लगाया, they have not deposited, यानी डिपॉजिट माने जमा करना होता है, थर्ड फॉर्म लग गया, deposited money in P N B bank. Way अब वे पीएनबी बैंक में, उन्होंने पीएनबी बैंक में पैसा जमा नहीं किया है, यानी हो सकता है दूसरी बैंक में कर दिया हो, है ना, ये है इसका अर्थ। तो they have not deposit money in P N B bank. जैसे हमने कहा, जैसे आपने पूछा कि क्या उन्होंने पैसा पीएनबी बैंक में जमा कर दिया, बोले नहीं, उन्होंने भी पैसा पीएनबी बैंक में जमा नहीं किया है, ऐसे करके। मैंने कहा कि क्या सालू ने अभी तक अपना काम खत्म कर दिया, और नहीं, सालू ने अभी तक अपना काम खत्म नहीं किया। तो Salu has not finished her work yet. देखो यहाँ पर यट आया, या जस्ट आया, या ऑलरेडी आया, तो ये क्या है? एडवर्ब ऑफ present perfect, यही है, मैंने लिखाया है इधर आपको। तो Salu has not finished her work yet, अब तक सालू ने अपना काम नहीं खत्म किया, नहीं खत्म किया तो इसका मतलब present perfect, और हैज have आ रहा है, इससे पहचान सकते हो थर्ड फॉर्म आ रही है। जब भी हैज have के साथ में थर्ड फॉर्म आए वर्ब की present perfect, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ किस तरह से present perfect आप पहचान सकते हैं ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि चुका चुकी इनके भरोसे आप मत रहिए। अब बात करते हैं कि क्वेश्चन कैसे करते हैं। जैसे मैंने कहा आपसे कि क्या आपने कार खरीद ली है, तो have you bought a car. अब मैंने आपसे ये नहीं कहा, मैंने ये कह दिया कि क्या आपने दूध, गाय का दूध निकाल लिया है, यानी कि गाय का जो दूध होता है वो दोह लिया है ना, दूध। तो अब बोलेंगे सर गाय का दूध निकालना क्या होता है? अब दूध का तो हमें पता है मिल्क होता है, लेकिन गाय का दूध निकालना क्या होता है, तो वही मैं बता देता हूँ। देखिए, have you milked the cow, have you milked the cow, गलत है ये, है ना, क्योंकि मिल्क के साथ में ईडी लगा दी है, या फिर निकालने के साथ में ईडी लगनी चाहिए, यही कहना चाहते हैं आप। लेकिन बच्चों मैं आपको एक बात बता दूं कि दूध निकालना भी एक मिल्क अपने आप में एक ऑब्जेक्ट भी है और एक वर्ब भी है। जैसे कि मैं दूध निकाल रहा हूं, I am milking, ठीक है, मैं गाय का दूध निकाल रहा हूं, I am milking a cow. और अगर मैं गाय का दूध निकाल चुका हूं तो I have milk the milk the cow, ठीक है। और क्या तुम गाय का दूध निकाल चुके हो तो क्या बोलेंगे, have you milk the cow. Clear? इसको आप सीख लेना अगर नहीं पढ़ा है इससे पहले तो आपने। नेक्स्ट है आपका, मैंने कहा कि क्या उसको, क्या उसने उसको डंडे से पीटा है, यानी कोई मैडम है और हम बात कर रहे हैं बच, किसी बच्चे को पीटने की, तो आपने पूछा कि क्या उसने उससे डंडे से पीछा पीटा है, तो कैसे बोलेंगे, has she beaten him, has she beaten him by stick, क्या उसने उसको डंडे से पीटा है, यानी कि हिम यहाँ पर एक पूर्व मेल है और यहाँ फीमेल है, तो has she beaten him by stick. Clear हो गया। अब हम नॉट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर जब इंट्रोगेटिव नेगेटिव हो तो कैसे बोलेंगे कि अंचित और नबी, अंचित और अमी ने अभी पौधों में पानी नहीं दिया है। अंचित और अमी ने अभी पौधों में पानी नहीं दिया है, तो इसका मतलब क्या है कि अंचित और अमी दो लोग हैं, एक से ज्यादा है, इसका मतलब प्लूरल है, और प्लूरल के साथ में क्या आएगा, हैव आएगा। तो हमने लगाया have Anchit and Ami not water the plant. अब वाटर के साथ सर आपने ईडी लगा दी, वाटर तो अलग से एक ऑब्जेक्ट है, बस पानी लगा भी, अभी पानी लगाना भी वाटर the plant होता है, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा है तो अभी आप पढ़ लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको नई नई चीजें मिलने वाली हैं। तो वाटर के साथ हमने ईडी लगा दिया तो इसका मतलब ये कोई काम हो चुका है और has have आ गया तो present perfect का काम है, अभी हुआ है काम। तो has Anchit and Ami not water the plant, Anchit और अमी ने पौधों में पानी नहीं लगाया। तो हमने पूछा कि क्या अंचित और अमी ने पौधों में पानी नहीं लगाया है, क्या अंचित और अमी ने पौधों में पानी नहीं लगाया है, तो आंसर दे सकते हो यस, अंचित और Ami have not water the plant, या फिर they have not water the water the plant. Clear. Next हमने कहा कि राधा राधा अभी तक मतलब राधा अभी तक वहां नहीं गई, राधा अभी तक वहां नहीं गई, तो रा, तो क्या राधा अभी तक वहां नहीं गई? तो इसका मतलब राधा सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ में हैज आता है। तो हैज राधा not, गो की third form gone, gone there till now, यानी कि अब तक, टिल now. तो has Radha not gone there till now, क्या राधा अभी तक वहां नहीं गई? क्या तुम अब तक वहां, मत क्या तुम अब तक वहां नहीं गए, या फिर तुम वहां अब तक नहीं गए, ऐसे बोलते हैं। तो have you not gone there till now बोल सकते हैं। यहां तक हो गया। अब बात कर लेते हैं हम डबल इंट्रोगेटिव की, जिसको बोलते हैं W H word. W H word का मतलब डब्ल्यू एच फैमिली पूरी लेके आती है, जैसे कि what, why, how, where, when, from where, ये सब जो है ये डब्ल्यू एच फैमिली है। जब भी क्वेश्चन ऐसा हो जिसका आंसर यस या नो में नहीं दिया जाता हो, वहां पर डब्ल्यू एच फैमिली होती है। इंट्रोगेटिव में यस आंसर यस या नो में दिया जाता है। कैसे? क्या तुम वहां पर अभी तक नहीं गए? सर नो, नहीं गया। यस, चला चुका हूँ, जा चुका हूँ। क्या वहां चले गए? यस। क्या आपने वो काम कर लिया? यस। तो जिसका आंसर यस या नो में दिया जा सकता है वो that is interrogative, और जिसका आंसर पूरे आंसर के साथ दिया जा सके उसको बोलते हैं हम डब्ल्यू एच वर्ड वाला डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस। जैसे जिसमें क्या, क्यों, कैसे आते हैं। जैसे कि हमने एक example उठाया, यहाँ पर मैं आपको इधर दिखा दूं। इसमें करना क्या होता है कि जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ना, स्ट्रक्चर है, उसके साथ वो के वो सेम रहेगा और बस स्टार्टिंग में डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड आ जाएगा, यानी कि what, why, how, where, when ये आ जाएगा। तो मैंने एक example लिया कि तुमने ये कार क्यों खरीदी है, तुमने ये कार क्यों खरीदी है। जैसे कि आपका कोई दोस्त है और आपने बोला कि आपने ये कार क्यों खरीदी है, तो why have you bought this car just, तुमने अभी ये कार क्यों खरीदी है। यानी कि अभी का मतलब है, हो सकता है अभी कुछ और खरीदना हो, आपका भाई हो, आप अपने भाई को बोल रहे हो कि आपने अभी ये कार क्यों खरीदी, अभी तुमने ये बैग क्यों खरीद लिया, मैं आपके लिए बड़ा बैग लेके आ रहा था। तो आप बोल सकते हो कि why have you bought this car just. ठीक है, क्लियर हो गया। Next, whom has Ranjana given flower flower, whom has Ranjana given flower, Ranjana ने रंजना ने फूल किसको दिया। हुम माने होता है किसको, रंजना ने फूल किसको दिया। जैसे आ, हमने कहा कि भाई रंजना फूल लेके घूम रही थी, उसने किसको फूल दिया, तो सिर्फ आप क्वेश्चन ही तो कर रहे हैं कि रंजना ने फूल किसको दिया। तो whom has given, whom has Ranjana given flower, Ranjana ने फ्लावर किसको दिया। और ऐसे कहा कि Ranjana has given flower to him, Ranjana ने उसको फ्लावर दिया। आप आंसर दे सकते हो। क्लियर। अच्छा, अब बात करते हैं हम इसमें नेगेटिव की। तो नेगेटिव में सिर्फ इतना है, जैसे कि हैव के बाद में नॉट लगा देना, यही है, लेकिन ऐसा नहीं है। सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है। इसमें क्या होता है, सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, ठीक है। जैसे यहां पर सब्जेक्ट के बाद नॉट आ रहा है ना, ऐसे ही यहां आएगा। यहां पर भी सब्जेक्ट के बाद नॉट आ रहा है, ऐसे ही यहां आएगा। कैसे? Why have you not taken lunch yet, why have you not taken lunch yet, यानी कि अब तक आपने लंच क्यों नहीं किया, अब तक आपने लंच क्यों नहीं किया। इसमें चुका चुकी तो नहीं आ रहा ना, सिर्फ हमें इतना यही तो पूछना चाह रहे हैं कि आपने अभी तक लंच क्यों नहीं किया है। Why have you not, why have you not taken lunch yet, yet का मतलब अभी तक। देखो ये सभी एडवर्ब ऑफ टाइम आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, इनसे पहचान सकते हैं आप। अब कोई प्रॉब्लम आएगी आपको tense पहचानने में या सेंटेंस बनाने में? मेरे अकॉर्डिंग नहीं आनी चाहिए, क्योंकि मैं आपको सारा स्ट्रक्चर प्लस example के साथ बता रहा हूँ, बता रहा हूँ ना। एक बार फिर रिवाइज कराता हूँ इसका मैं। Why have you not taken lunch yet, अब तक तुमने खान लंच क्यों नहीं किया। नेक्स्ट बढ़े। अब एक केस ऐसा भी आता है जिसमें सब्जेक्ट नहीं होती। आप तो बोल रहे हैं कि सर सब्जेक्ट के साथ अगर थर्ड पर्सन के आए, सिंगुलर थर्ड पर्सन आए तो हैज हैज लगा देना, बाकी सबके साथ हैव लगा देना। लेकिन ऐसी कंडीशन भी आएगी जहां पर सब्जेक्ट ही नहीं होगा, और सब्जेक्ट नहीं होगा तो हम कैसे पहचानेंगे कि क्या लगाना है। तो यहाँ पर आपको ये फील करना पड़ेगा कि एक पर्सन के बारे में बात हो रही है या फिर एक से ज़्यादा। जैसे कि मैंने कहा कि अब तक कौन नहीं आया, अब तक कौन नहीं आया, इसका मतलब एक के बारे में बात कर रहे हैं। और मैंने कहा कि अब तक कौन कौन नहीं आए, तो इसका मतलब एक से ज़्यादा के बारे में बात कर रहे हैं। यही है। तो एक मीटिंग चल रही है, एक बड़ी मीटिंग है जिसमें कंपनी के लोगों को आना है, और हमने कहा वहां पर कि आपकी कंपनी से इस मीटिंग में कौन आया है, तो who has come in this meeting, who has come in this meeting from your company, आपकी कंपनी से इस मीटिंग में कौन आया है। इसका मतलब हम सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, यानी एक ही व्यक्ति आया होगा, एक ही आया होगा तो हैज लगा दिया। अब आप एक चीज सोच रहे होंगे सर ये कम तो फर्स्ट फॉर्म है, थर्ड फॉर्म कैसे बनेगी। देखो कम कैम कम, यानी कि फर्स्ट फॉर्म भी कम होती है और थर्ड फॉर्म भी कम होती है, सिर्फ सेकंड फॉर्म कैम होती है, ठीक है। अच्छा, अब हमने ये पूछा कि आपकी तरफ से कौन कौन नहीं आए भाई, आपकी तरफ से कौन कौन नहीं आए। जैसे कि कभी कभी कोई किसी कोई चीज़ ऑर्गेनाइज होती है, कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होता है और आप वहाँ पहुँचे और आपसे बोला कि आपकी तरफ से कौन कौन नहीं आए, तो आप हिंदी में ही सीखते रहोगे, इंग्लिश में भी सीखोगे? बोला यस सर इंग्लिश में सीखेंगे। तो इंग्लिश में सीखोगे तो फिर बनाएंगे कैसे वो सीखे आप कि आपकी साइड से कौन कौन नहीं आया, यानी तरफ से। तो who all यानी कौन कौन, have not come from your side, आपकी तरफ से कौन कौन नहीं आया। आप इस तरीके से बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते? बोल सकते हैं। तो एक बार मेरे साथ बोलिए, who all have not come from your side.
तो गाइस आपको एडवर्ब ऑफ टाइम पता चल गया, सारे स्ट्रक्चर मैंने आपको क्लियर करा दिए, आपको ये पता, इसके साथ example क्लियर करा दिए। अब आपको ये पता चल चुका है कि present perfect कैसे हम पहचान सकते हैं, चाहे वो हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में हो। इंग्लिश में कैसे पहचानेंगे और दूसरी बात हिंदी के सेंटेंस को कैसे बनाएंगे। आज के बाद में I hope कि आप ये वीडियो देखने के बाद में ये चुका चुकी वाला खेल खत्म कर दोगे। अगर उसके बावजूद आपको ऐसा लगता है कि सर मैं चुका चुकी पे ही चलता रहूँगा, तो फिर it's your choice. एक बार इस वीडियो को दोबारा से देख लें, हो सकता है कि क्लियर आपके जितने भी कंसेप्ट अभी तक नहीं हुए वो क्लियर हो जाए। तो मैं जैसे ही मेरा सेशन है कंसेप्चुअल क्लास खत्म होती है, इसके बाद मैं प्रैक्टिस का सेशन लेके आता हूँ, उसको भी देखना ना भूलें। इसके जस्ट बाद आती है यानी कि सेकेंड डे, वो दस से बारह मिनट की होती है, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें क्योंकि उसमें कुछ नया बताता हूँ जिससे कि आप प्रैक्टिस कर पाएँ और जो डेली लाइफ में यूज होते हैं सेंटेंसेस उनको कैसे बोलते हैं वो मैं उस वीडियो में लेके आता हूँ। ठीक है गाइस, तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल को और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस लगाएं। ठीक है, तो कल नेक्स्ट वीडियो का वेट करें जिससे कि मैं आपके लिए अच्छे से सेंटेंसों के साथ, अच्छे से एक्शनों के साथ में प्रैक्टिस लेके आ सकूँ। ठीक है, तो मिलता हूँ आपको नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।